तो दोस्तों ऑलरेडी मैंने HOTS के ऊपर देखोगे तो आपको आ, मैंने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और लास्ट वाला लेसन मेंसुरेशन के ऊपर क्वेश्चंस अपलोड कर दिया है। फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि HOTS के क्वेश्चंस में कोई स्पेसिफिक नहीं है कि भाई यही क्वेश्चन आएगा, बट आपकी तैयारी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे अब TRIGONOMETRY का प्रॉब्लम सेट के क्वेश्चंस कराता हूँ और बाकी का हम सर्कल के भी कवर करेंगे और पाइथागोरस के भी कवर करेंगे। बस आप वीडियो को फटाफट लाइक कर दो, नीचे कमेंट कर दो, और आपने थियरम्स नहीं किया तो भाई थियरम्स को कवर कर दो। कंस्ट्रक्शन का हमने पहले ही कवर करा दिया है, तो मोस्ट प्रोबेबली कंस्ट्रक्शन तो एक सम दिखाई देता है, पर कभी जैसे पिछले बार अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको मेंसुरेशन के क्वेश्चंस दिखाई दिए थे, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, वो आप आराम से सॉल्व कर सकते थे। साथ में कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि आपको थियरम्स भी दिखाई दे, वहां पे थियरम्स भी हमें बहुत अच्छे से, मैंने आपको एक वीडियो बना दिया है, अराउंड दो घंटे के आसपास का वीडियो है, पूरे के पूरे थियरम्स है, उससे बाहर एक भी थियरम्स आपसे पूछेंगे नहीं, तो भाई आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। अब चलते हैं TRIGONOMETRY। अब देखो ये अगर देखोगे तो प्रॉब्लम सेट का ही क्वेश्चन है। हम इस तरह से तैयार होके जा रहे हैं कि एग्जाम में अगर कितना भी डिफिकल्ट सम आए तो हम उसको सॉल्व कर सके। अब देखो दोस्तों क्या लिखा है, while landing at airport a pilot made a angle of depression of 20 degree. देखो भाई यहाँ पे देखो, इसके लिए आपको डायग्राम बनाना चाहिए अगर इसके अंदर अगर आपको पूरे के पूरे मार्क्स चाहिए तो। देखो मैंने क्या बोला कि एंगल ऑफ डिप्रेशन, तो यहाँ पे देखो लैंड कर रहा है और लैंड करते टाइम दोस्तों एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना है दोस्तों, 20 डिग्री का। तो मैं हमेशा क्या बोला हूँ कि जब भी आप ये बना रहे हो तो आपको सीधा एक स्ट्रेट लाइन आपको यहाँ पे मेंशन करना है। अब देखो यहाँ पे एंगल ऑफ डिप्रेशन, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे ये हाइट मेंशन कर देता हूँ ग्राउंड से। हाँ, अब यहाँ पे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है दोस्तों, हमेशा मैंने बोला यहाँ पे रखो, ये 20 डिग्री है और दोस्तों इसको आप ज्वाइन कर दो। अब देखो दोस्तों अगर ये 20 डिग्री है तो ये भी कितना होगा दोस्तों, 20 डिग्री होगा। अब इन्होंने आगे क्या बोला है दोस्तों, देखो आगे क्या बोला है, average speed of the plane was 200 kilometre per hour. अब देखो दोस्तों उन्होंने हमें स्पीड दिया है, स्पीड कितना दिया है, 200 किलोमीटर पर आवर। मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहता हूँ कि भाई इसको आप कन्वर्ट करो, इसको आप कन्वर्ट करो किसके अंदर, क्योंकि हमें बोला है कि फाइंड the height, height पूछा है तो हाइट दोस्तों हम मोस्टली हम हाइट को मीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो इसलिए आप ये जो है, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो टाइम दिया है दोस्तों वो भी सेकंड में है, तो आपको इसको कन्वर्ट करना होगा। तो देखो आप अगर इसको मीटर में करते हो तो 1000 से मल्टीप्लाई करोगे, 1 किलोमीटर इक्वल टू 1000 मीटर, और यहाँ पे वन आवर इक्वल टू कितना सेकेंड होगा दोस्तों, 3600 सेकेंड। तो याद रखना यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, मीटर पर सेकेंड में ये कन्वर्ट हो गया। तो फाइनली अगर आप देखोगे तो ये देखो दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो गए, और अगर आप बहुत अच्छे से देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, 18 हो जाएगा। और अगर हम ध्यान से देखने की कोशिश करें तो दोस्तों ये 9 हो जाएगा और ये 500 हो जाएगा। तो फाइनली हमें यहाँ पे मिल गया 500 मीटर पर सेकेंड, ये हमें स्पीड मिल गया। पर स्पीड से क्या लेना देना है इस सम का वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो स्पेशल सम्स है ये सब सम्स, ऐसे सम्स है कि जो अगर आपने एक्सरसाइज के हर एक सम सॉल्व किए अगर फिर भी आप ये वाला सॉल्व नहीं कर सकते।
अब यहाँ पे find the height at which the plane was when it started landing. तो दोस्तों हमें क्या करना है, हाइट पता करना है। जब वो लैंड होना स्टार्ट हुआ तो वो अपने को वो क्या चाहिए दोस्तों, हाइट चाहिए। तो दोस्तों इनडायरेक्टली यहाँ से जहाँ से उसका डिप्रेशन स्टार्ट हुआ है तो ये अपने को इनडायरेक्टली चाहिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ए ले रहा हूँ, यहाँ पे बी ले रहा हूँ और यहाँ पे सी ले रहा हूँ। तो इसके पहले आप यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों, देखो एंगल ऑफ डिप्रेशन, देखो यहाँ पे लिखोगे angle of depression is of 20 degree. Angle of depression कितना दिया है दोस्तों, 20 डिग्री दिया है। तो इससे ये पता चल रहा है दोस्तों, देखो यहाँ पे मैं, यहाँ पे अगर मैं लूँ E A C which is equal to 20 degree है। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला जो एंगल है इस एंगल को कॉन्ग्रेंट होगा, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि ए जो है वो पैरेलल है, किसको पैरेलल है दोस्तों, बी सी को। और देयरफॉर तो यहाँ पे एंगल ई ए, देखो ई ए सी जो है दोस्तों वो कॉन्ग्रेंट होगा, किस एंगल को कॉन्ग्रेंट होगा, ए सी बी को। अब चाहिए तो यहाँ पे इक्वल भी लिख सकते हो, और इक्वल टू यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 20 डिग्री। अब यहाँ पे आपको इनडायरेक्टली क्या निकालना है दोस्तों, हाइट निकालना है। तो सबसे पहले आपके पास ये पैरामीटर होना चाहिए, जितने भी आपने सम सॉल्व किया उसके अंदर आपको ये पैरामीटर दिया था, यहाँ पे हमें वो निकालना है। तो इनडायरेक्टली ये क्या है, डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक जो एरोप्लेन आएगा तो वो डिस्टेंस हमें निकालना है। तो डिस्टेंस का अपने पास फॉर्मूला है दोस्तों, देखो हम, हमने स्पीड का फॉर्मूला पढ़ा है, speed which is equal to देखो डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ये फॉर्मूला आपने दोस्तों पढ़ा हुआ है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, बट अपने को ये डिस्टेंस चाहिए, एसी वाला डिस्टेंस चाहिए दोस्तों। तो जो डिस्टेंस है हमारा वो एसी है और वही हमें चाहिए। तो दोस्तों हम कैसे निकालेंगे, देखो यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या निकालेंगे दोस्तों, डिस्टेंस। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोस्तों, डिस्टेंस। यहाँ पे अब देखो अगर मैं यहाँ पे डिस्टेंस रख रहा हूँ तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, स्पीड और टाइम क्या हो जाएगा दोस्तों, मल्टीप्लाई। अब डिस्टेंस यहाँ पे हमारा कौन सा है दोस्तों, एसी है। यस, फटाफट कमेंट करके बताओ भाई स्पीड क्या है। स्पीड हमने यहाँ पे निकाला है 500 डिवाइड बाय दोस्तों यहाँ पे 9 आएगा। हाँ, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 500 डिवाइड बाय यहाँ पे 9 है। और यहाँ पे टाइम कितना है दोस्तों, टाइम हमें कुछ पता है, देखो यहाँ पे बोला है the plane reach the ground. देखो जब वो लैंड होना स्टार्ट हुआ ग्राउंड पे कब आया दोस्तों, 54 सेकंड में आया। तो ये है। अब दोस्तों अगर मैं इसका देखूं, अगर 9 से अगर आप डिवाइड करोगे तो 6 होगा। तो यहाँ पे फाइनली हम एसी का अगर मैं डिस्टेंस निकालूं तो कितना आएगा भाई, आप 6 को 6 फाइव का कितना होगा दोस्तों, 30, और साथ में 2 जीरो आप लगा दो, तो एसी का हमें फाइनली डिस्टेंस मिल गया दोस्तों। अब आप आराम से यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। ये हमें पता चल गया ये कितना है दोस्तों, 3000 मीटर है, तो आप आराम से निकाल सकते हो। देखो ये दोनों के बीच में जब रिलेशन होगा, आप कमेंट करके बताओ क्या अप्लाई करना होगा। यस, हमें समझ में आ गया दोस्तों, ये दोनों के बीच में जब भी रिलेशन है तो अपने को क्या अप्लाई करना है। देखो ये अपोजिट साइड है और दोस्तों ये हाइपोटेनियस है, तो हमें साइन अप्लाई करना होगा। और नहीं समझ में आ रहा तो क्वेश्चन में दिया हुआ भी है दोस्तों। तो sine theta which is equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ओह, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों sine twenty which is equal to opposite side क्या है दोस्तों ए बी, और यहाँ पे हाइपोटेनियस क्या है दोस्तों ए सी। यहाँ पे साइन ट्वेंटी का वैल्यू कितना है दोस्तों जीरो पॉइंट थ्री फोर टू, और अगर हम ध्यान से देखें तो दोस्तों यहाँ पे ए बी का वैल्यू कितना है दोस्तों, ए बी तो अपने को फाइंड आउट करना है, और ए सी का वैल्यू कितना है दोस्तों थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पे इंटू zero point three four two अगर हम करें तो फाइनली यहाँ पे अगर हम देखें तो दोस्तों ए बी का जो हमारा आंसर है वन जीरो टू सिक्स मीटर। तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली हमारा आंसर आ गया दोस्तों। तो बहुत ही शानदार तरीके से ये हमने पूरा का पूरा सम सॉल्व किया। ये ऐसे सम्स का आपको प्रैक्टिस करके जाना चाहिए जो एक्सरसाइज के सम से थोड़े से अलग हो, तो वैसे सम का आपके पास प्रैक्टिस बहुत अच्छे से होना चाहिए। अब दोस्तों देखो एक सम मैं ले रहा हूँ, ये देखो ये, ये भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला भी जो पार्ट है ना दोस्तों, ये वाला जो पार्ट है अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला पार्ट भी आपको अच्छे से सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो देखो मैं एल एच एस ले रहा हूँ, यहाँ पे देखो क्या लिख रहा हूँ, और यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन रेस टू। तो फाइनली अगर मैं इसे लिखने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा, क्यूब लिखता हूँ, यहाँ पे क्या लिखता हूँ। अब यहाँ पे अगर मैं इसमें फॉर्मूला अप्लाई करने की कोशिश करूँ, भाई यहाँ पे डायरेक्ट बाय डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर फॉर्मूला अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए, दिक्कत वाली कोई चीज़ ही नहीं है। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हो तो मैं क्या कर रहा हूँ पता है, बस ये वाले पार्ट पे देख रहा हूँ, ये वाले पार्ट, ये वाले पार्ट को मैं ऐसे ही रख रहा हूँ। देखो ये वाले पार्ट पे अगर मैं देखूँ तो सेक्स स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो one plus tan square theta which is equal to क्या होता है दोस्तों, सेक्स स्क्वायर थीटा। तो मैं सेक्स स्क्वायर थीटा की जगह पे ये लिख रहा हूँ, वैसे तो आप इसको भी एक्सपांड करके कर सकते हो, पर मैं इसको देख रहा हूँ। देखो यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, one plus tan square x लिख रहा हूँ और क्यूब, और ये वाला part ten raise to six x वैसे ही लिखो, कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट होने के बाद आप क्या कर रहे हो, अब देखो इसको एक्सपांड करना है, तो यहाँ पे आप करो ए प्लस बी का होल क्यूब, यस फॉर्मूला आप बताओ, ए क्यूब बहुत अच्छे, थ्री ए स्क्वायर बी बहुत अच्छे, थ्री ए बी स्क्वायर बहुत अच्छे और बी क्यूब परफेक्ट। तो दोस्तों इस तरह से हमने ये पूरा का पूरा पार्ट कवर किया। अब यहाँ पे अगर मैं आगे की ओर चलूँ तो हम किस तरह से सॉल्व करेंगे दोस्तों, ए, ए मतलब वन का क्यूब, थ्री ए मतलब वन, बी, बी मतलब दोस्तों क्या आएगा दोस्तों टेन स्क्वायर एक्स, और थ्री ए क्या आएगा दोस्तों वन, और बी क्या आएगा दोस्तों टेन स्क्वायर एक्स का स्क्वायर। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो प्लस बी, बी का टेन स्क्वायर एक्स का क्यूब, देखो ना यहाँ पे बी का क्यूब, और यहाँ पे क्या है दोस्तों tan raise to six x. अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो वन प्लस यहाँ पे थ्री टेन स्क्वायर एक्स, यहाँ पे दोस्तों plus three tan raise to four x, और यहाँ पे दोस्तों tan raise to six x, और यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों tan raise to six x. देखो बहुत सिंपल सा बता रहा हूँ, ये दोनों कैंसिल हो गए। अभी भी भाई अपना आंसर नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। वन प्लस ये थ्री ऐसे ही रख रहा हूँ। अब अगर ध्यान से देखोगे तो ये दोनों में थ्री और टेन स्क्वायर एक्स, देखो टेन रेस टू फोर है, यहाँ पे टेन स्क्वायर एक्स है, तो कॉमन ले ले रहा हूँ। तो देखो मैं टेन स्क्वायर एक्स बाहर ले ले रहा हूँ, तो अंदर क्या बचेगा दोस्तों वन, और यहाँ से दोस्तों देखो थ्री बाहर आ गया, टेन स्क्वायर एक्स बाहर आ गया, तो एक टेन स्क्वायर एक्स बचेगा। अब फाइनली हमें जो चाहिए दोस्तों, ध्यान से अगर आप देखोगे तो शायद हमें वो मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा one plus three tan square x, यहाँ पे देखो one plus tan square x क्या होता है दोस्तों, आपको पता है सेक्स स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों सेक्स स्क्वायर एक्स। अब शायद जो हमें चाहिए था दोस्तों मिल गया, बस आप सेक को पहले लिखो, टेन को बाद में लिखो। तो बहुत ही शानदार तरीके से ये क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं एक क्वेश्चन सॉल्व करने जाऊँ, यस ये, अब देखो ये क्वेश्चन भी आपको एटलीस्ट प्रूफ वाले क्वेश्चन तो जो आपके एक्सरसाइज में ट्वेल्व क्वेश्चन है उसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, डिटेल वीडियो है मेरे पास, इसी चैनल पे अवेलेबल है, तो भाई उसको तो याद से देख लेना। और उसके बाद कम से कम और कुछ आपको एक्स्ट्रा चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों अभी मेरा लाइव भी है जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं देख रहा हूँ कि भाई लाइव का टाइम तो नहीं हो गया। अब देखो यहाँ पे क्यूब थीटा है, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन थीटा है और यहाँ पे वन है। अब देखो मैं अगर इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, प्लीज यहाँ पे ध्यान दो। यहाँ पे देखो a cube minus b cube वाला फॉर्मूला देखो यहाँ पे चाहिए तो मैं नीचे लिख रहा हूँ, a cube minus b cube वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दूँ। अब देखो भाई a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होगा, यहाँ पे कुछ नहीं है तो क्यूब ले लो। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, देखो ए सेम हमने लिखा सेम टू सेम। तो देखो पहले यहाँ पे फॉर्मूला बता दे रहा हूँ, देखो a cube minus b cube, वहां पे a minus b a plus b whole cube का फॉर्मूला अलग होता है। अब यहाँ पे अगर मैं फॉर्मूला अप्लाई करूँ तो पहले क्या होगा दोस्तों ए माइनस बी, फिर क्या होगा ए स्क्वायर, फिर क्या होगा ए बी और क्या होगा दोस्तों बी स्क्वायर। अब यहाँ पे हमेशा प्लस फिक्स होता है, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे क्या होगा प्लस। तो ये इसका फॉर्मूला है, आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो फिर से देखो मैं क्या लिखूंगा, ए स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर थीटा और minus sorry plus a b, मतलब ये दोनों का मल्टीप्लाई करो तो यहाँ पे क्या आएगा tan theta multiply by one. और यहाँ पे अगर मैं ध्यान दूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों बी, बी का वैल्यू क्या है दोस्तों वन है। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद नीचे क्या है दोस्तों टेन थीटा माइनस वन। भाई ये फॉर्मूले का ही आपको मार्क्स है, Direct by direct cancel हो गया। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या बचा, टेन स्क्वायर थीटा, यहाँ पे क्या है टेन थीटा और यहाँ पे क्या है one. Yes, one plus tan square theta क्या होता है दोस्तों, सेक्स स्क्वायर थीटा होता है और ये टेन थीटा ऐसे ही है। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हो दोस्तों one plus tan square theta which is equal to sec square theta. तो ये पूरा का पूरा पार्ट हुआ और विच इज इक्वल टू क्या हो गया दोस्तों, आर एच एस। तो अगर आप इतना सम सॉल्व कर रहे हो तो हो गया। पिछले बार एक थ्री मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था एलिमिनेट थीटा का, वो सॉल्ड एग्जाम्पल का सम है, वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपका टेंशन खत्म हो जाए। तो दोस्तों अब देखो ये नेक्स्ट ये वाला जो क्वेश्चन है मैंने लिख दिया है, इस क्वेश्चन को अब अपने को सॉल्व करना है। ये 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था और जो लोग देखो इस तरह से अगर जिनकी तैयारी बहुत अच्छी रहेगी ना वो आराम से चीजें समझ सकते हैं। हमें क्या करना है, थीटा को एलिमिनेट करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, कॉस थीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ। तो यहाँ से क्या होगा, एक्स और यहाँ पे आर नीचे आ जाएगा, ये आपका कॉस थीटा हो गया। यहाँ से अगर आप साइन थीटा फाइंड आउट करने की कोशिश करते हो तो यहाँ पे क्या आएगा वाई और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों आर। तो ये क्या हो गया आपका साइन थीटा। आपको आइडेंटिटी पता है ना भाई, आइडेंटिटी साइन कॉस से रिलेटेड आपको पता है यार क्या है आइडेंटिटी, साइन स्क्वायर थीटा, बहुत अच्छे, cos square theta which is equal to one. Sine का जो अगर फॉर्मूला देखोगे तो क्या आएगा दोस्तों वाई बाय are, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या आएगा दोस्तों एक्स बाय are और यहाँ पे वन। तो फाइनली दोस्तों ये वाई स्क्वायर, ये आर स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर, ये आर स्क्वायर और ये वन। तो फाइनली अगर आप इसे आगे सॉल्व करते हो तो ये क्या आएगा वाई स्क्वायर, ये क्या आएगा दोस्तों एक्स स्क्वायर और नीचे का R square one time equal to one, then y square plus x square which is equal to r square, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, then x square plus y square which is equal to r square. तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो भी चीजें पढ़ के जाओ, पिछले बार इस तरह की चीजें पूछी गई थी, तो अगर जो भी आप पढ़ के जाओ तो एकदम पावरफुल पढ़ के जाओ कि आपको सभी चीजें पता होनी चाहिए। अब चलता हूँ दोस्तों, अब लगभग मैंने तीनों लेसन की चीजें करा दी है, अब मैं सर्कल के कुछ क्वेश्चंस आपको सॉल्व करके देता हूँ। तो दोस्तों सर्कल का क्वेश्चन भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। अब चलते हैं सर्कल के कुछ प्रॉब्लम सेट के जो HOTS टाइप के जो क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वैसे क्वेश्चंस कवर करते हैं। और ये क्वेश्चन दोस्तों अगर आया तो थ्री मार्क्स में आने के चांसेस हैं। देखो मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्शन आपको करके दे दे रहा हूँ कि ज्यादा कुछ प्रॉब्लम ना हो। देखो सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चन में हमें क्या करना है दोस्तों, देखो ये जो आपका एस एस क्यू है और ये जो आपका आरपी है इसको आपको पैरेलल प्रूफ करना है। पैरेलल के लिए एक कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखना कि जब भी हम लाइन पैरेलल बताएंगे तो अपने पास तीन टेस्ट है। या तो मैं इसको अल्टरनेट एंगल से ये एंगल इस एंगल को कॉन्ग्रुएंट बता दूं तो हो सकता है। दूसरा मेरे पास एक और है कि मैं या तो करस्पॉन्डिंग एंगल से बता दूं कि ये दोनों एंगल कॉन्ग्रुएंट बता दूं, और तीसरा है कि अगर सपोज अगर ये दोनों का प्लस वन एटी हो जाए तो इंटीरियर एंगल टेस्ट से ये लाइन पैरेलल हो जाएगा। तो ऐसे अपने पास तीन कॉन्सेप्ट है, देखते हैं कि कौन सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई होगा। दोस्तों इस वाले क्वेश्चन के अंदर आपको एक एक आपको कंस्ट्रक्शन करना होगा। देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ज्वाइन एम एन, तो ये आपको सबसे पहला स्टेप पता होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ दोस्तों, ज्वाइन M N. तो आपने सेगमेंट एम एन को ज्वाइन किया। अब देखो सम बहुत इजी हो जाएगा अगर आपने मेरा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी को पढ़ा होगा तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा, बहुत सिंपल तरीके से चीजों को आप सॉल्व कर सकते हो। देखो ये वाला जो अपना एंगल है, ये एंगल दोस्तों ये वाले एंगल को कॉन्ग्रेंट होगा। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे, तो भाई हमने पढ़ा है कि ये देखो ये अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो ये एंगल इसको कॉन्ग्रेंट हमने पढ़ा है, ये दोनों का प्लस वन एटी हमने पढ़ा है, बट ये वाला एंगल इस एंगल को कॉन्ग्रेंट होता है दोस्तों, ये वाला एंगल इस एंगल को कॉन्ग्रेंट होता है by property of cyclic quadrilateral, exterior angle of cyclic quadrilateral which is equal to. दोस्तों अब यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अब मैं यहाँ पे सबसे पहले लिख रहा हूं R P N M is a cyclic quadrilateral. भाई देखो लिखा, अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो यहाँ पे जो एंगल है इस एंगल का नेमिंग क्या है दोस्तों, एम आर पी। ये एंगल दोस्तों इक्वल हो जाएगा, इस एंगल का नेमिंग क्या आएगा, M N Q, M N Q. भाई डायरेक्ट लिखो यहाँ पे प्रॉपर्टी ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। अब दोस्तों यहाँ पे या तो कोरोलरी लिख सकते हो, कोरोलरी ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल आप डायरेक्ट लिख देना। अब दोस्तों ये वाला एंगल इस एंगल को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो इस वाले एक क्वाड्रिलेटरल में आपको क्या करना है पता है, cyclic opposite angle of a cyclic quadrilateral are supplementary वाला प्रॉपर्टी अप्लाई करना है। मतलब फिर से देखो मैं लिख रहा हूं क्वाड्रिलेटरल एम एन, बहुत ही सिंपल तरीके से इसका आंसर आ जाएगा, इज ए साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। फिर से मैंने लिखा, अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल लिखा तो इसका अपोजिट एंगल का प्लस वन एटी होगा, तो इस एंगल का नाम क्या है, M N Q, M N Q. और इसके अपोजिट में ये एंगल है दोस्तों, इसका नाम क्या है, M S Q, which is equal to कितना आएगा दोस्तों, 180। प्लीज यहाँ पे रीजन लिखना, opposite angle of a cyclic quadrilateral are supplementary, या अगर नहीं लिखने आ रहा होगा तो आप लिख दो property of cyclic quadrilateral angle, cyclic quadrilateral angle theorem, ऐसे आप लिख सकते हो। अब देखो दोस्तों मुझे क्या करना था, ये वाला एंगल और ये वाले एंगल का प्लस 180 हो जाएगा तो भी अपना काम हो जाएगा। तो दोस्तों देखो ये वाला एंगल हमें मिल गया, एम एस क्यू मिल गया, बस ये वाला एंगल हमें रिप्लेसमेंट करना है, ये वाले एंगल की जगह पे ये नाम है पर ये होना चाहिए, है ना भाई। ये देखो ये दोनों कॉन्ग्रेंट है, तो मैं इसको रिप्लेस करके यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, एम आर पी, और यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों, एम एस क्यू, और इक्वल टू क्या हो गया दोस्तों, 180। तो यहाँ पे आप वो नंबर ये सब लिख देना। अगर दोस्तों ये दोनों का प्लस 180 हो गया तो इससे कंफर्म हो गया कि ये इंटीरियर एंगल टेस्ट से हमारा जो लाइन है दोस्तों पैरेलल हो जाएगा। तो आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हो जो हमारा लाइन है दोस्तों कौन सा, एस क्यू, वो पैरेलल है। एस क्यू वाला जो लाइन है दोस्तों किसको पैरेलल है, आर पी को। तो आर पी को क्या आएगा दोस्तों, पैरेलल, और क्या लिखोगे, बाय इंटीरियर एंगल टेस्ट।
बाय इंटीरियर एंगल टेस्ट से आप डायरेक्ट बाय डायरेक्ट बता सकते हो। तो देखो बहुत ही सिंपल सा यहाँ पे सॉल्यूशन दिया हूँ। इस और अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा अलग क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। यस, ये इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो लिखा है quadrilateral ABCD is a parallelogram, और दोस्तों यहाँ पे हमें सरकम सर्कल दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इन्होंने एई का हमें वैल्यू दिया है दोस्तों, एई का वैल्यू कितना दिया है दोस्तों 4.5, और ईबी का वैल्यू दिया है दोस्तों 5.5। प्लीज जो बता रहा हूँ ध्यान से सॉल्व करो। और अपने को एडी का वैल्यू निकालना है, मतलब ये पूरे एडी का वैल्यू चाहिए। तो दोस्तों आपको एक प्रॉपर्टी पता होगा टेंजेंट सेगमेंट थियरम, तो आपको पता होगा कि ये कभी भी अगर समझो ये सर्कल है, यहाँ पे से कोई भी टेंजेंट जा रहा है, अगर समझो ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, ये अगर समझो 4.5 है तो ये भी 4.5 होगा। तो दोस्तों उसके अकॉर्डिंग अगर मैं जाने की कोशिश करूँ तो भाई यहाँ पे अगर समझो ये 4.5 है तो ये भी कितना होगा दोस्तों 4.5, ये अगर 5.5 है तो ये भी कितना होगा दोस्तों 5.5। ये अपने को पता नहीं तो मैं इसको एक्स एक्स ले ले रहा हूँ और ये वाला वाई और वाई, तो ये फंडा आपको पता होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ A which is equal to A किसको इक्वल है ए एच को। दूसरा मैं लिख रहा हूँ दोस्तों B which is equal to क्या आएगा दोस्तों बी एफ, और यहाँ पे अगर मैं लिखूँ तो C G which is equal to C F. हाँ ये कितना है दोस्तों 4.5 सेंटीमीटर, ये कितना है सेंटीमीटर है कि नहीं है, सेंटीमीटर नहीं है, यूनिट लिखो। ये कितना है दोस्तों सी एफ कितना है दोस्तों, सी एफ कितना है दोस्तों, सॉरी बी एफ कितना है दोस्तों 5.5, सी एफ कितना है दोस्तों हमने इसे वाई कंसिडर किया है, और दोस्तों नेक्स्ट है डी जी और डी एच ले लो, इसको हमने एक्स कंसिडर किया। तो देखो ये पूरा का पूरा है, यहाँ वाला पार्ट हमने लेट लिया है, और ये अगर चारों पे मैं एक प्रॉपर्टी अप्लाई करूँ तो क्या आएगा दोस्तों टेंजेंट सेगमेंट थियरम, याद रखना टेंजेंट सेगमेंट थियरम याद रखना, या तो tangent segment drawn from external point to the circle are equal, ऐसा भी आप लिख सकते हो। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब हमारे लिए नेक्स्ट जो हमारा मेन टास्क है वो क्या है दोस्तों, जो हमारा गिवन है। अब हमारा गिवन क्या बोला है दोस्तों, quadrilateral A B C D is a parallelogram. भाई पैरेललोग्राम बोला है। अब पैरेललोग्राम ये अपना गिवन बोला है, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर मैं देखूं तो ये जो वैल्यू है दोस्तों अपोजिट साइड्स का वो इक्वल होगा, पैरेलल होगा, तो मैं यहाँ पे इक्वल ले रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैं ए बी लिख रहा हूँ, ए बी का वैल्यू किसको इक्वल होगा दोस्तों, ए बी का वैल्यू डी सी को इक्वल होगा। और सेम वैसे ही अगर मैं देखूँ तो ये वाला वैल्यू किसको इक्वल होगा दोस्तों, इसको। तो अगर मैं देखूँ तो ए बी का अगर मैं वैल्यू देखूँ तो ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे डीसी का अगर मैं वैल्यू निकालूं तो डीसी के अंदर कौन सा मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ दोस्तों एक्स प्लस वाई, आप वैसे पूरा लिखना, डीसी प्लस जीसी वैसे लिखना। ए बी का वैल्यू दोस्तों क्या आएगा 4.5 प्लस 5.5। तो अगर मैं देखूँ तो x plus y which is equal to, दोनों को प्लस करेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है फाइव फाइव जीरो टेन आ रहा है आंसर। तो दोस्तों यहाँ पे हमें एक इक्वेशन मिला, और सेम आप क्या करोगे दोस्तों, एक और देखो ये वाला साइड भी इसको इक्वल होगा, तो मतलब ए डी जो है वो इक्वल है किसको इक्वल है दोस्तों, बी सी को। अब यहाँ पे ए डी पे वैल्यू क्या है दोस्तों 4.5 और साथ में क्या है दोस्तों एक्स है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों 5.5, साथ में क्या है दोस्तों वाई। तो अब देखो यहाँ पे एक्स है, ये वाई यहाँ पे आएगा तो माइनस होगा, ये 5.5 है minus 4.5, then x minus y, 5.5 minus 4.5 कितना आएगा दोस्तों, अगर मैं ध्यान से करूँ तो 1। तो ये वाला भी पार्ट आपका हो गया। अब ये वाला पार्ट होने के बाद जस्ट आपको क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू चाहिए, मोस्टली अपने को तो बस एक्स की वैल्यू चाहिए, आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों मैं देखो इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट ले रहा हूँ और इसे इक्वेशन नंबर सेकंड ले रहा हूँ। तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ add equation first and second. First और सेकंड को अगर हम ऐड करेंगे तो देखो x plus y which is equal to ten और x minus y which is equal to one. अगर मैं दोनों को ऐड करूँ तो देखो ये दोनों कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे गया दोस्तों टू एक्स और यहाँ पे इलेवन, यहाँ पे टेन और प्लस किया ना, टेन और वन कितना इलेवन आया। अब यहाँ पे अगर इलेवन आया तो दोस्तों अगर मैं डिवाइड करूँ तो x which is equal to क्या आएगा इलेवन बाय टू। तो चलो बताओ कमेंट करके कितना आया, फाइव पॉइंट फाइव, यस परफेक्ट। अब फाइव पॉइंट फाइव आया तो अपने को दोस्तों y निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने हमें ए डी पूछा है। तो भाई ए डी के अंदर वैल्यू कौन सा आएगा, देखो इस तरह से सर्कल लेसन के ये सब सम तो आपको सॉल्व करके जाने चाहिए जो प्रीवियस ईयर्स में बहुत बार पूछे हैं। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एच डी, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये क्या है दोस्तों फाइव पॉइंट फाइव और ये क्या है दोस्तों एक्स है, तो ये क्या हो जाएगा, सॉरी ये फोर पॉइंट फाइव है और ये क्या आएगा दोस्तों फाइव पॉइंट फाइव, तो which is equal to ten. तो भाई एडी का आंसर हमने निकाल दिया, यूनिट लिखना मत भूलना। तो ये भी क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये देखो ये क्वेश्चन तो मैं आपको बताता हूँ, पर उसके पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको कुछ प्रीवियस ईयर्स में कुछ क्वेश्चन सर्कल के पूछे गए पहले वो आपको बता दूं अच्छे से। हाँ आ, सबसे पहले मैं क्वेश्चन चाहता हूँ कि ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कराऊँ। यस देखो ये क्वेश्चन बहुत ही फेमस क्वेश्चन था सर्कल का, और जो टू थाउजेंड ट्वेंटी में पूछा गया है दोस्तों, circle with centre A B C touch each other externally. Circle एक दूसरे को एक्सटर्नली टच है, और दोस्तों यहाँ पे ए बी जो है, ए बी का वैल्यू हमें थ्री दिया है, बी सी का वैल्यू दिया C A, then find the radius of each circle, मतलब रेडिया ऑफ ईच सर्कल। तो दोस्तों हमें क्या करना है, सबसे पहले देखो मैंने डायग्राम बनाया, एक्सटर्नली तीन सर्कल को टच किया, उसके सेंटर्स को फिर हमने ज्वाइन किया। अब यहाँ पे आप देखो लेट क्या लिखोगे, इससे आपका टाइम थोड़ा सा हमारा बच गया। यहाँ पे आप यहाँ पे देखो कोई भी पॉइंट ले लो, पी ले लो, क्यू ले लो और आर ले लो, तो आप लिख सकते हो कि P Q R, circle A and B touches at point P, ऐसे ऐसे आप लाइन लिखना। अब मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख रहा हूँ दोस्तों ए पी जो है और जो दोस्तों यहाँ पे ए क्यू है उसको मैं एक्स ले रहा हूँ क्योंकि रेडियो ऑफ सेम सर्कल है, सेंटर ए। अगर बी से आप कंसिडर करोगे तो मैं यहाँ पे क्या ले रहा हूँ दोस्तों बी पी, और यहाँ पे क्या है दोस्तों बी जेड है, तो ये क्या है वाई, और सी क्यू है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों सी आर है, यहाँ पे क्या है दोस्तों जेड है। तो ये हमने कंसिडर किया लेट करके। अब दोस्तों आपको क्या करना है पता है, आपको जो जो वैल्यू दिया उन्होंने किसका वैल्यू दिया दोस्तों ए बी का, ए बी का वैल्यू कितना दिया थ्री। ए बी के अंदर देखो क्या आ रहा है एक्स और वाई, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे x plus y equal to three. यहाँ पे एक लाइन लिखना रहता है जब सर्कल टच होता है, बट अभी आप इतना भी समझ सकते हो। देन यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट उन्होंने क्या दिया दोस्तों बी सी दिया है, तो बी सी इक्वल टू कितना दिया है दोस्तों B C, B C equal to कितना दिया है दोस्तों थ्री। तो हम क्या करेंगे y plus z which is equal to क्या आएगा दोस्तों थ्री, तो ये भी डन। और नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इन्होंने सी ए दिया है, सी ए का क्या आएगा दोस्तों ध्यान से, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों x plus z which is equal to C A का वैल्यू कितना है दोस्तों फोर, तो ये हमें सी ए से इक्वेशन मिला। तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड, ये इक्वेशन नंबर थर्ड। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये तीनों ही इक्वेशन को ऐड करना है। तो देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ add equation first, second and third. तो यहाँ पे आप क्या करोगे एक्स प्लस वाई, दूसरा वाला क्या है दोस्तों वाई प्लस जेड, और तीसरा वाला क्या है दोस्तों x plus z which is equal to three और थ्री सिक्स होगा, और फोर अगर हम करें तो टेन होगा। तो एक्स और एक्स टू एक्स हो गया, वाई और वाई टू वाई हो गया, जेड और जेड टू जेड हो गया which is equal to ten. पूरे इक्वेशन को अगर हम डिवाइड करें टू से तो दोस्तों यहाँ पे फाइव आएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, हमें रेडियस ऑफ इस सर्कल हमें फाइंड आउट करना है। तो हमने जैसे फर्स्ट सर्कल को एक्स कंसिडर किया है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, अगर ध्यान से देखो यहाँ से आप एक्स ऐसी रखो, वाई जेड का वैल्यू पुट करो, वाई जेड का आपको वैल्यू पता है थ्री है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों फाइव है, then x equal to five minus three, then x equal to क्या आएगा दोस्तों टू। देन अगर फिर से मैं इस इक्वेशन में एक्स और जेड का वैल्यू पुट करूँ, एक्स जेड का वैल्यू क्या है दोस्तों फोर, तो यहाँ पे क्या आएगा वाई प्लस फोर, ये सब आप इक्वेशन नंबर ये सब आप लिखना, तो five minus four, then y equal to क्या आएगा दोस्तों वन। देन इसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पे क्या है दोस्तों एक्स वाई, एक्स वाई हो गया, ये भी हो गया। अब दोस्तों ये देखो एक्स जेड, अगर मैं यहाँ पे एक्स जेड भी मैंने शायद पुट कर दिया है, तो आप देखो वाई जेड पुट कर रहा हूँ, वाई जेड अगर मैं पुट करूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा वाई जेड भी पुट हो गया, एक्स हो गया। अब एक्स वाई पुट कर रहा हूँ, तो अगर मैं देखो ये एक्स वाई का वैल्यू यहाँ पे पुट करूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा three plus z which is equal to five, then z equal to five minus three, then z equal to दोस्तों टू। तो फाइनली यहाँ पे एक्स वाई जेड का जो हमें वैल्यू मिल गया दोस्तों मिल गया। तो रेडियस ऑफ सर्कल जो हमें निकालना था दोस्तों हमें सभी वैल्यूज मिल गए। अब यहाँ पे दोस्तों जुलाई में ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसलिए मैंने बोला कि HOTS के क्वेश्चन को अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो प्लीज थोड़ा सा दिमाग लगाना, डरने की जरूरत नहीं है। जुलाई में ये क्वेश्चन पूछा गया रिसेंट में, तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ टेंशन नहीं है, आराम से। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले हमें यहाँ पे देखो क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ क्वाड्रिलेटरल, पहले वाले क्वाड्रिलेटरल का नाम क्या है दोस्तों पी बी, लिख रहा हूँ A P B Q is a cyclic quadrilateral.
अब दोस्तों ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ये गिवन है। अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का प्लस कितना होता है दोस्तों, 180। तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो मैं जानबूझ के ये वाला एंगल ले रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ए पी बी मुझे प्रूफ करना है, तो ये वाला और ये वाले एंगल का प्लस 180। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ए पी बी प्लस इस एंगल का नाम क्या आएगा दोस्तों, A Q B which is equal to 180। Opposite angle of a cyclic quadrilateral और सप्लीमेंट्री। अगर आप नीचे देखोगे तो नीचे भी आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एंगल, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो दोस्तों बी क्यू आर सी, तो देखो यहाँ पे quadrilateral B Q R C, B Q sorry B Q C R आएगा, B Q C R, B Q C R is a cyclic quadrilateral. अब देखो दोस्तों इसके अंदर भी आपको B R C, B R C, B R C वाला ये जो है ये और इसके अपोजिट वाला आपको लेना चाहिए। तो यहाँ पे एंगल क्या है दोस्तों, बी आर सी प्लस यहाँ पे ये वाला क्या आएगा दोस्तों, B Q C. Omkar sir आज इलेवेंथ वालों का टेस्ट हुआ मैथ्स का पेपर, पेपर निकाला कैसे पेपर, पेपर निकाला। तो दोस्तों यहाँ पे देखो बहुत सारा काम चल रहा है यार, अब टेंथ वाले में, पर हमारा इलेवेंथ का भी काम, बहुत सारे ऑफलाइन बैच है ना, तो सब काम चलता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है, ये इक्वेशन नंबर सेकंड है। अब क्या करना है दोस्तों, देखो ये दोनों को अगर आप देखोगे प्लस है, मतलब ये दोनों प्लस करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँ, ऐड, यहाँ पे हम क्या करेंगे, equation first and second, first second ऐसे लिख देना। तो यहाँ पे क्या आएगा, A P B A Q B plus B R C plus B Q C equal to one eighty, one eighty कितना होगा दोस्तों, थ्री सिक्सटी। अब देखो दोस्तों हमें कौन सा चाहिए, हमें क्या चाहिए दोस्तों, ए पी बी चाहिए, और हमें कौन सा चाहिए दोस्तों, बी ए आर सी चाहिए, बी बी ए आर सी बोल रहा हूँ, बी आर सी चाहिए। और दोस्तों ये दोनों एंगल को अगर आप ध्यान से देखोगे, देखो ये देखो यहाँ पे ए क्यू बी और दूसरा एंगल है दोस्तों बी क्यू सी, जो एंगल अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये दोनों एंगल को अगर मैं प्लस करूंगा तो इसको मैं डायरेक्ट ए क्यू सी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ A Q C which is equal to three sixty. और नेक्स्ट स्टेप में आप क्या लिखो, ये ए क्यू सी को वहां पे लिख दो माइनस फॉर्म में, मतलब इसको इक्वल के वहां भेज दो, यहाँ पे रीजन एंगल एडिशन प्रॉपर्टी डाल देना। तो देखो भाई कितना सिंपल सभी चीजें हो जा रही है। हाँ एक ये एक सम मैं आपको दे रहा हूँ, बहुत ही सिंपल सा सम है ये। इसका आपको सॉल्यूशन जो है दोस्तों 21 में आपको मिल जाएगा। 21 में आप देख सकते हो इसका सॉल्यूशन, तो एक बार देख के जाना चाहिए मुझे ऐसा लगता है, अगर आपका टारगेट अच्छा है। और ये सम का, ये दो सम का आपको सॉल्यूशन देख के जाना चाहिए जो आपके एग्जाम में पूछे जा मतलब पूछे गए हैं पहले। अब देखो दोस्तों यहाँ पे और मैं आपको बताना चाहूँ तो यहाँ पे आपको कौन से सम पे फोकस करना चाहिए, हाँ, सर्कल लेसन के। अब देखो अब, अब आपके लिए सर्कल लेसन का सब बहुत ही ईजी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आ, ये सम तो मैंने ऑलरेडी आपको सॉल्व करा दिया। हाँ, अब देखो दोस्तों यहाँ पे कहाँ गया वो सम, हम्म, ये सम देखो, ये सम अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो ये थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस में आपको दिख सकता है, अगर अगर उनको देना रहा तो। तो देखो ये क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत बड़ा टास्क नहीं है। देखो आपको फटाफट, अगर आज ना आपने मेरा सर्कल का सेशन अटेंड किया होगा तो आपके लिए बहुत ईजी है। आप देखो फटाफट आंसर दे दोगे। देखो यहाँ पे पी ओ आर का वैल्यू कितना है दोस्तों, देखो पी ओ आर कितना दिया है दोस्तों, सेवेंटी डिग्री। ये हमें कितना दिया है, सेवेंटी डिग्री। तो आपको उन्होंने पी आर बोला है, तो भाई अगर आपने मेरा सेशन अटेंड किया होगा तो आपको पता है ये वाला इसको इक्वल है, तो भाई डायरेक्ट पी आर हो जाएगा, तो डायरेक्ट इसका सेवेंटी आएगा by definition of minor arc, या तो सेंट्रल एंगल लिखो। नेक्स्ट दोस्तों आपको क्यू एस निकालना है, और क्यू एस निकालना है तो क्यू एस कैसे आएगा दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने कुछ डेटा दिया होगा, ध्यान से अगर आप देखोगे इन्होंने आर एस आर्क का वैल्यू दिया है। अगर आर एस का वैल्यू दोस्तों एटी है, एटी डिग्री है, और इन्होंने कुछ स्टार्टिंग में बोला कि ये जो कॉर्ड है इस कॉर्ड को कॉन्ग्रेंट है, अगर कॉर्ड कॉन्ग्रेंट है तो आर्क भी कॉन्ग्रेंट होता है, तो दोस्तों इसका भी वैल्यू एटी हो जाएगा और इसका वैल्यू दोस्तों सेवेंटी है। तो ये तीनों को प्लस करो और थ्री सिक्सटी में माइनस कर दो, आपको क्यू एस मिल जाएगा। क्यू एस भी हो गया आपका। अब नेक्स्ट है दोस्तों क्यू एस आर निकालना है। भाई बहुत सिंपल है यार, क्यू एस निकाल दिया, दोनों को प्लस कर दो, हो गया। तो अगर इस तरह के सिंपल टाइप के क्वेश्चन आया तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब अगर मैं देखूँ, ये देखो ये ये सम आज ही मैंने आपको लाइव में भी कराया, बस नंबर्स यहाँ पे अलग है, कुछ अलग नहीं है। आज अगर लाइव सर्कल का जो हुआ है उसी तरह से आपको जाना है। हाँ, बस पहला वाला पार्ट आपको समझना चाहिए। पहला उन्होंने आर्क वाले पे पूछा है और बाद में फिर उन्होंने कॉर्ड के ऊपर पूछा हुआ है। आर्क देखो यहाँ पे क्या है, जेड टी एक्स है, प्रॉब्लम सेट का क्वेश्चन है, जेड टी एक्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आपको अगर ये पूछा है तो आपको ये और ये आर्क पता होना चाहिए, उन्होंने दिया हुआ है। देखो दोस्तों, देखो यहाँ पे दिया है, प्लस करो, डिवाइड बाय टू करो, हो गया। तो ये क्वेश्चन ये सब आपको फटाफट इसके सॉल्यूशंस को ना जल्दी जल्दी देख लेना चाहिए। बताओ ये वाला भी सब मैंने कराया कि नहीं, इसलिए आज का सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेम सब, बस यहाँ पे इन्होंने एक बार आर्क से रिलेटेड दिया, फिर ये दिया, तो ये भी आप आराम से कर सकते हो। इसमें से इसको माइनस करो, एंगल आ जाता है हाफ करके, तो ये वाला भी आप सॉल्व कर लोगे। ये देखो ये फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप का क्वेश्चन है। अब यहाँ पे आपको कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए कि इस टाइप के क्वेश्चन को सर कैसे सॉल्व करें। देखो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा हेल्प कर दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ कि इसको आपको किस तरह से सॉल्व करना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों, देखो यहाँ पे ई एफ जी है, ई एफ जी, हाँ, और देखो ये वाला एंगल और दूसरा कौन सा है, एफ जी एच, ये दोनों एंगल एक दूसरे को कॉन्ग्रेंट है क्योंकि लाइन पैरेलल है। क्या लाइन पैरेलल बोला है तो आप लिख सकते हो दोस्तों यहाँ पे अल्टरनेट एंगल।
अब अल्टरनेट एंगल लिखने के बाद ये जो एंगल है दोस्तों ई एफ जी, देखो ई एफ जी ये जो एंगल है इसके सामने कौन सा आर्क है दोस्तों, ई जी। तो यहाँ पे क्या आएगा, हाफ ऑफ आर्क ई जी, क्योंकि इंस्क्राइब हो रहा है, एंड, एंड तक टच हो रहा है, हाफ ऑफ आर्क ई जी। और ये जो एंगल है दोस्तों F G H, F G H जो एंगल है दोस्तों इसके सामने कौन सा आर्क है, एफ एच है। तो ये क्या आएगा दोस्तों, half of arc F H. फिर देखो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, हाफ ऑफ, रेड से लिखता हूँ कि आपको दिखे, यहाँ पे देखो हाफ ऑफ आर्क, यहाँ पे क्या है ई जी, और यहाँ पे half of measure of arc, यहाँ पे क्या है एफ एच। अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक ई जी और एफ एच एक दूसरे को इक्वल भी है, गिवन में बोला है। अगर कॉर्ड इक्वल है मतलब उसका आर्क भी इक्वल होगा। तो देखो ये दोनों गायब हो गया, हाफ हाफ गायब हो गया। तो दोस्तों क्या हो जाएगा पता है, अगर आप ध्यान से, अच्छा हमें प्रूफ करना है, सॉरी वो हमें प्रूफ करना है, तो हमें गिवन में कुछ तो इक्वल दिया होगा। गिवन में हमें इक्वल क्या दिया है दोस्तों, ये देखो गिवन में नहीं दिया, पैरेलल दिया, तो हमने ये दोनों इक्वल बता दिया, ये दोनों इक्वल हो गए और ये दोनों इक्वल हो गए, ये हाफ हाफ सेम हो गया, तो ये दोनों एक दूसरे को इक्वल हो जाएंगे। तो देखो ये, और यहाँ पे आप डायरेक्टली कॉर्ड, अगर ये दोनों इक्वल, इक्वल हो गए दोस्तों, अगर ये दोनों आर्क अगर एक दूसरे को इक्वल हो गए तो उसके सामने वाले कॉर्ड भी इक्वल हो जाएंगे, chord corresponding to congruent arc, direct लिख सकते हो रीजन। तो ये सम भी आपसे आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो भाई इसका ये तो, ये सब तो मैंने बता ही दिया है, कोई दिक्कत नहीं, ये तो सम सॉल्व करा दिया। हाँ ये एक सम बता रहा हूँ, हाँ। अगर आप इस एक सम को ध्यान से देखते हो, ये बोर्ड एग्जाम ने ऑलरेडी सम पूछा हुआ है, तो इसलिए, और ये बहुत सिंपल सा सम है, अगर आपने मेरा सेशन अच्छे से देखा होगा तो अब अगर मेरा पाइथागोरस वाला भी सेशन देखा होगा ना तो भी ये बना सकते हो। और एक्चुअली सर्कल में ये क्वेश्चन पूछा गया तो बहुत ईजी है। देखो यहाँ पे इन्होंने एम के का वैल्यू कितना पूछा है, ट्वेल्व दिखाई दे रहा है ट्वेल्व। इन्होंने के एल का कितना वैल्यू दिया है दोस्तों, सिक्स रूट थ्री। और इन्होंने दोस्तों फाइंड रेडियस ऑफ सर्कल बोला है, मतलब अपने को एम एल बनाना है। तो भाई पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो, क्योंकि यहाँ पे पहले नाइन्टी आएगा, पहले नाइन्टी बताओ टेंजेंट थ्योरम से, पाइथागोरस अप्लाई करो, एम एल तुरंत आ जाएगा। अब ये हो गया तो रेडियस आपको मिल गया। अब मेजर ऑफ एंगल के निकालना है भाई, के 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 जो सामने वाला साइड है वो चेक करो, हाइपोटेनस का हाफ हो सकता है, अगर हाफ हो गई तो आप बाय कन्वर्स ऑफ थर्टी सिक्सटी नाइनटी इसको क्या कर सकते हो, डायरेक्ट लिख सकते हो दोस्तों थर्टी डिग्री, और बचा हुआ तो अपने आप डायरेक्ट सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो भाई इससे ज्यादा सिंपल और क्या हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने आपको सर्कल लेसन के भी मैक्सिमम सम, हाँ ये देखो एक सम और एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, एक सम और एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ ये वाला। अब देखो ये जो सम है, ये सम भी आपको देख के एक बार जाना चाहिए। देखो इस सम के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे से एक लाइन ड्रॉ करो, सेगमेंट ज्वाइन करो। हाँ अब यहाँ पे इतना आसानी से ये सम आप सॉल्व कर सकते हो। देखो ये वाला जो एंगल है, ये वाला, ये वाले एंगल को कॉन्ग्रेंट होगा, मतलब यहाँ पे एंगल का नाम मैं लिख रहा हूँ R P Q congruent to angle P S R, और दूसरे में ये वाला एंगल जो है दोस्तों, angle R Q P congruent to angle ये वाला एंगल ये वाले पार्ट को, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों क्यू एस आर।
टेंजेंट सीकेंट थ्योरम। यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हो क्योंकि यहाँ पे टेंजेंट और सीकेंट का मैटर है, तो वो लिखा। अब आप क्या करो पता है, जो अंदर ये जो एंगल्स है वो सभी को प्लस कर दो। देखो अंदर जो एंगल है, एंगल कौन सा है दोस्तों, ये P का नेमिंग कैसे लिखेंगे, आर पी क्यू, आर का कैसे लिखेंगे पी आर क्यू, क्यू का कैसे लिखेंगे दोस्तों R Q P equal to दोस्तों कितना आएगा 180। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला एंगल आर पी क्यू वाला एंगल किसको इक्वल है, तो एंगल पी एस आर को इक्वल है, ये पी आर क्यू एस ई। और ये वाला जो एंगल है दोस्तों वो किसको इक्वल है, क्यू एस आर को, और इक्वल टू 180। देखो मैं कितना फास्ट प्रूफ लेकर आ रहा हूँ। अब दोस्तों इसके बाद हमें देखो ये पी आर क्यू मिल गया, ये है, पर ये दोनों को रिप्लेस करके हमें क्या चाहिए, पी एस क्यू चाहिए। हो सकता है दोस्तों ये देखो पी एस आर और पी एस क्यू सभी को मिला के पी एस क्यू लिख सकता हूँ। पी एस आर और P S R, P S R दिखाई दे रहा है और क्यू एस आर दोनों को मिला के मैं पी एस क्यू लिख सकता हूँ। तो फाइनली यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, देखो ये पी आर क्यू और यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा P S Q which is equal to 180। तो भाई यहाँ पे एंगल एडिशन प्रॉपर्टी अच्छे से लिखना हो गया। तो भाई ये सम भी आपको सॉल्व करके जाना चाहिए। अब इसके बाद मैं आपको सॉल्ड एग्जाम्पल का बुक का एक सम बता दूंगा इसके बाद वाले वीडियो में, क्योंकि वो एक बहुत सिंपल सा सम है, आ, लास्ट में ही है वो सॉल्ड एग्जाम्पल बुक में। तो एक तो मैंने सॉल्ड एग्जाम्पल एक आपको ये वाला बोला है कि ये तो ये तो HOTS में नहीं आएगा, छोटे क्वेश्चन में आपको पूछ सकते हैं इस तरह का एग्जाम्पल। वो हमेशा ऐसा सम देंगे और यहाँ से टेंजेंट पास होगा, ये सॉल्ड एग्जाम्पल का सम है। और यहाँ पे वो वो हो सकता है कि यहाँ पे आपको हंड्रेड वैल्यू दे और फिर आपको क्या करेंगे, बोलेंगे कि ये वैल्यू फाइंड आउट करो। तो भाई ये हंड्रेड है तो ये कितना हो जाएगा eighty, angle in linear pair से। अगर ये एटी है तो आपको पता है ये नाइन्टी और ये नाइन्टी, सभी को प्लस करो, थ्री सिक्सटी में से माइनस करो तो ये आ जाएगा। या तो वो कभी कभार ये डायरेक्ट देंगे आपको और बोलेंगे ये पता करो, या तो वो ये देंगे बोलेंगे ये पता करो, तो आपको पता होना चाहिए सॉल्ड एग्जाम्पल का समय, इसमें कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। और साथ में एक और सम है तो मेरा सेशन वो आप एक मिनट देखोगे तो आराम से हो जाएगा। वो वो बहुत ही वहाँ पे कुछ सीएम करके ऐसा कुछ है, दो सर्कल है और कुछ उसका प्रूफ है, जो इवन मेरे भी बोर्ड एग्जाम में वो क्वेश्चन आया था, तो वो सॉल्ड एग्जाम्पल में, तो वो मैं आपको बता दूंगा, तो वो आप देख लेना। तो यहाँ पे लगभग सर्कल का जितना मुझे बताना था वो वाला पार्ट हो गया। सर्कल के और भी जो फिलिंग द ब्लैंक्स वाले पार्ट है ना दोस्तों, ये देखो ये सब ये सब आपको एक एक बार देख लेना चाहिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको स्किप नहीं करना चाहिए, ये फटाफट आपको कॉन्सेप्ट, अगर आपने मेरा लेक्चर देखा है ना तो ये सब सम आपसे स्किप होंगे ही नहीं, आप आराम से इस सब सम को सॉल्व कर लोगे। तो इसको याद से मैं एक बार आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इसको आप एक बार याद से देख लो। सर्कल के ये जो सम्स हैं, जो भी फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप के जो भी सम्स हैं, आप फटाफट, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है, आप मेरा लेक्चर देखो तो आप सॉल्व कर सकते हो। अब तो लगभग मैंने मेंसुरेशन अगर आप देखोगे तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सर्कल का ये कंस्ट्रक्शन का तो ऑलरेडी मॉर्निंग में ही कर दिया था। और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमने सर्कल और साथ में सर्कल के साथ दोस्तों आ, मैंने कौन से लेसन का सर्कल के साथ हमने रिसेंटली एक और लेसन का क्वेश्चन कवर किया। सर्कल के साथ इसके अंदर हमने पहले, हाँ TRIGONOMETRY, ओमकार सर एक मिनट वो बुक देना, बुक कहाँ पे, एक और सम है वो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ आपको।
ये वाला सर।
आ, नहीं नहीं ये एक सम है वो उसको जो पूछा गया है एग्जाम के लिए एक इंपॉर्टेंट है, सर्कल का एक सम भी और है, साथ में ही कवर कर देता हूँ, क्या उसको लास्ट में रखूँ। और ओमकार सर एक मुझे ना सर्कल का टेक्स्ट बुक का ये दे दो, पीडीएफ ओपन करके दो ना, एक सम इनको डायरेक्ट इधर ही से बता दो। हाँ सर्कल थर्ड लेसन, देखो एक सम है, एक तो जो मैंने आपको कराया प्रीवियस ईयर्स में वो था, सम दिख नहीं रहा यार, हम्म, वो सम दिख नहीं रहा है मुझे। चलो मैं आपको थोड़ा सा हिंट टाइप में दे दे रहा हूँ। आ, कुछ ऐसा सम है और ऐसा कुछ सर्कल रहेगा और ये दोनों सर्कल का हमें पूरा का पूरा उन्होंने पैरामीटर दिया है और पैरामीटर देने के बाद वो पूछेंगे कि डिस्टेंस पूछेंगे, ये दोनों का फाइंड आउट करो। तो इस टाइप का अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो इसको आप एक्स एक्स ले लेना, इसको आप वाई वाई ले लेना, इसको जेड जेड ले लेना और पूरे के पूरे पैरामीटर को आप और वो रैंडमली एक एक साइड, शायद नीचे वाले साइड का वो प्लस दे देंगे, शायद ये वाले साइड का वो दे देंगे। यहाँ पे समझो यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे सी है। तो देखो यहाँ पे मैं नेमिंग ले रहा हूँ पी क्यू आर। तो दोस्तों वो बी सी का हमें वैल्यू दे देंगे ट्वेल्व है और हमें बोलेंगे पैरामीटर भी दे देंगे। पैरामीटर हमें पूरे ट्राइंगल का कितना दे देंगे पता है, फोर्टी फोर। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझ जाओ, कहीं क्वेश्चन दिख नहीं रहा है मुझे पर मैं डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, पैरामीटर है मतलब सभी को प्लस कर दो। देखो यहाँ पे y प्लस z, यहाँ पे x plus z which is equal to forty four. Perimeter मतलब सभी का प्लस, तो ये क्या हो जाएगा two x plus two y plus two z which is equal to forty four, x plus y plus z which is equal to twenty two. और आपको पता है यार बी सी का वैल्यू है, बी सी का वैल्यू मतलब y प्लस z। देखो ना B C which is equal to क्या होता है y प्लस z, और वो कितना दिया है दोस्तों ट्वेल्व। तो यहाँ पे आप क्या करोगे ट्वेल्व रखोगे और ये x है और ये twenty two, then x which is equal to twenty two minus twelve, then x which is equal to ten. भाई हो गया, x का वैल्यू आ गया तो आपका डिस्टेंस, तो वो पूछते हैं कि a से कितना डिस्टेंस है, तो आ गया। तो इतना फास्ट ये सब हमने सॉल्व कर दिया। तो इस तरह का अगर कोई क्वेश्चन आया तो आपको ये भी पता होना चाहिए। देखो मैं मेरे साइड से ना बहुत मेहनत करके मैं आपको सभी चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ कि मैं सोच रहा हूँ कि आपको इतना अच्छे से तैयार करके भेजूँ और मैंने बोला कि हमेशा कभी इतना मेहनत करने के बाद भी HOTS, मैंने बोला कि अलजेब्रा में भी HOTS के क्वेश्चंस अगर आपने देखा था बहुत नॉर्मल से थे और जो मैंने कराया था उसी में से थे, पर ज्योमेट्री में इतना होने के बाद भी मैं बोल रहा हूँ कि क्वेश्चन घुमा के आएगा, ये मत सोचो कि सेम टू सेम क्वेश्चन आएगा, पर मैं ये बोल रहा हूँ कि आप सॉल्व तो कर लोगे। अगर आपने मेरा पूरा लेक्चर अच्छे से देखा होगा तो आप आराम से सॉल्व कर लोगे, वो सब मैं आपको बता दे रहा हूँ। और अगर आपने थियरम के वीडियोस को नहीं देखा तो भाई देख लो, हाँ मिल गया सम पेज नंबर 81 पे सॉल्व एग्जाम्पल नंबर थर्ड, बहुत छोटा सा है, तुरंत आप सॉल्व कर लोगे। टेंजेंट सेकेंड सेगमेंट थियरम से वो क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है, तो भाई याद से वो सॉल्व कर लेना। तो चलो भाई ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, ओमकार सर ये। और इसके बाद अगर मेरे पास टाइम बचा तो मैं लेसन नंबर सेकंड के भी क्वेश्चंस कवर करा दूंगा, अगर नहीं बचा तो मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ, ऑलरेडी उसके वीडियोस मैंने बना के अपलोड किए होंगे, तो आप सर्च कर सकते हो। देखो ये क्वेश्चन, साथ में ये क्वेश्चन, साथ में ये क्वेश्चन, ये वाला भाई याद से कर लेना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, पाइथागोरस से ही सॉल्व होगा। ये सब लेसन नंबर सेकंड के क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन, ये वाला, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो ये क्वेश्चन और साथ में हाँ ये देखो ये, ये तो ये कुछ नहीं हो रहा होगा तो ये और जो सबसे पहले बताया वो, और इसमें ये पाइथागोरस थ्योरम से ही सॉल्व होगा, तो आराम से ये पूरा का पूरा पार्ट एक बार देख लेना, इसके सॉल्यूशंस को एक बार देख लेना। अगर इतना आपने कर लिया, लेसन नंबर फर्स्ट का एक और बता रहा हूँ मैं, अभी ग्रुप में आपको लेसन नंबर फर्स्ट के कुछ मैंने प्रॉब्लम सेट के क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, वो भी मैं भिजवा दे रहा हूँ, तो वो आपको एक बार देख लेना चाहिए ये सब सॉल्व करने के बाद। अगर मेरे पास अभी टाइम मिला तो मैं ये भी सॉल्व करा देता हूँ, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।